नमस्कार मैं भीमाराम चोटरी असिस्टेंट प्रॉफेसर सोस्चियोलाजी डिपार्ट्मेंट S.P.C. गौर्मेंट कोलेज अजमेर Dear students, S.P.C. गौर्मेंट कोलेज अजमेर के समाजसास्तर विभा के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है अभिनेंदन है Dear students, हम B.A. Part 3 के सेकंड पेपर समाजिक मानोसास्तर को बढ़ रहे हैं इसमें हमारा टॉपिक चल रहा है आदिम अर्थ विवस्ता इससे पहले जो वीडियो था उसमें मैंने आदिम अर्थ विवस्ता की जो कारे प्रणा लिए मेकनिजम और प्रिमिटिम एकॉनमी है उसके दो आधारों का विवेचन किया था आदिम अर्थ की विवस्ता की किरिया सिल्था के मुके रुप से चार आधार है स्रम विवाजन, उत्पादन, वितरन, उपभोग और विनेमे Dear students, जैसा कि आप जानते हैं स्रम विवाजन किसे भी समाज की मूल बहुत समाजिक प्रगटना होती है जिसके आधार पर समाज में विविनकारियों का संपादन किया जाता है और इसी तरह आदिम समाज की आर्थी विवस्ता है आदिम आर्थी विवस्ता है, उसमें भी जैंडर लिंग की आतार पर और आयू की आतार पर स्रम विवाजन होता है और इस स्रम विवाजन के वादिम से वो विमिन आर्थी क्रिवाओं को संपन करते हैं कि मादम से अपने मौल भूत जरूरूतों की पूर्थी के लिए आवसे खार्द्यान का संकलन और उत्वादन करते हैं, अपने जीवन के अस्तित्तों को बनाई रखते हैं, अपनी और परिवार और समुधाय की जरूरूतों को पूर्थी करते हैं, और अपना जीवन निर्व करते हैं हम जानते हैं कि आदिम अर्थी वस्ता का जो मुख्य उद्धित से वैस सारे रिक अस्तित पर बनाए रिखना और अपनी मनवेगी में आवस्ताओं की संतुष्टी करना होता है वो लाबार्जन के लिए एकादिकार के लिए प्रभुता इस्ताफित करने के लिए और बाजार में अपनी हिस्सेदारी तय करने के लिए आर्थे क्रियां उनका संचला नहीं करते हैं उनका मुख्य उद्धित से जीवनियापन होता है और वो समुदाइक दाइत बहुत और कर्तवे बहुत की भावनों के साथ आर्थे क्रियां करते हैं उत्पादन की क्रियाओं को संपन करते हैं व्यक्ति परिवार समुदाई तेनों उसके एकाहियव होती है वहाँ निया जाता है वहान समुदाईक एक जूता सेकारिता की भावना भहुत प्रबल होता है एक सब के लिए और शब एक से ले इस बावना से वह काम करते हैं यह है ऐर्टी मर्तिविवस्ता की बहुत मेस्टपुन भी सीस्टप अब तक आप यह पड़ चुक Commons कि आदिम जो अर्च वेस्ता सुस्त्रम विवाजन इस्त्री पुरुस के आदार पर जेंटर के आदार पर होता है और जो उत्पादन है उसमें वो पसु पालम के साथ प्रसी क्रियाओं के मादम से अनाज और अन्य फल सब्जियां इस तरह की चिजों का उत्पादन करते हैं और परिवार और समुदाय की जरुतों को पूर्टी करते हैं इसके अत्रिक जो खाद्य पदारत है खाद्यान है बच जाता है तो समुदाय के दूसरे सब्जिशन के पूर्टी के लिए उनको वेफलब्द करवा दिया जाता है तो इस तरह वहां पस्थ्रम वेवाजन और उत्पादन की आर्थिक्रियां ये संपन होती हैं ये दो मुद्ध मेहत्पून गटक हैं जिनको हमने पड़ा है अब हम पड़ेंगे वीतरण एंवभबो को इस्टुडेंट्स जैसा कि आप जानते हैं कि अर्थ व्यवस्ता के अंदर हम जानते हैं कि उत्पादन होने के बाद जो अत्रिक्त खाद्यान या जो चीजें बच जाती हैं वो दूसरों को उनकी जरूरत के नुसार उपलब्द करवाई जाती है सरववस्ता में यही वीतरण है। वीतरण का ताक्षिय है कि आ řती गतवादन की प्रिक्रियाओं पर प्रतीक व्यक्ति को जो हिस्षा मिलता है उसका वे उसका वीतरण कहलाता है और उसके अत्रिक्त अगर कोई चीज बच जाती है तो विन्य किम्मे के महाद्यम से भी दूसरे लोगों को फ्लग्द करवाई जाती है वित्रण की जो ये क्रिया विद्धी है और ये जो घठे कहरती है वस्ता का इसके अंत्रगत समुदाय के जो सद्धे से हैं जन्जाती समुदाय के आदिम समाज के जो सद्धे से हैं वो सिकार करके या अनाज उत्पादन करके जो खाद्यान पेदा करते हैं उत्पादन करते हैं इसका जो वीतरन होता है उसका ओल वुल टातार शामाजिक होता है ने कि आर्थेक यानि absorbed प्रथा और परंपरा के निसारत होता है अधिकांस तेया है यह मुधिया की देख रेकמתय होता है प्रती जन जाते का आदोंसमाज का एक मुधिया होता है और वो बहुत एस सम्मान मही ये पद्ध होता है आदम समाज में और उसके आदिसों की पालना की जाती है कोई भी स्थार होता है इस तरह होता है कि परिवार क्यादार पर उत्ता है वो अपने सदेशे में उसका वित्रंड कर लेते हैं उसके बाद अत्रिक्त खाद्यान अगर बचता है तो वो मुख्या या दूसरे जनजाती के आदिम समुदाई के जो दूसरे सदेशे उनको प्लब्द करवा दिया जाता है इसमें मुख्या की भूमिकाद होती है वो बहु किया जाता है और उसका ही विसी इस हिस्सा है वो आदिम समाज के मुख्या को मिलता है तो इस तरह जो उत्पाद्न होता है यानि कि जो खाद्यान है शिकार है या अनाज है उसका कितना और कौन सा हिस्सा किस को मिलेगा या मुख्या रूप से मुख्या ही ते करते हैं और खेत के मात्यम से समुधाई का उत्पादन का कारी होता है जिसमें समुधाई के सबस्थ सम सद्थ से मिलकर अनाज का उत्पादन करते हैं यह मुख्या की देख रेक में होता है उसके बाद में पूरा जो अनाज है वो मुख्या के यह त्यमा कर दिया जाता है उसमें मुख्या समुधाई के सदशों को आविस सित्ता के नुसार उसका वित्रण करता है उद्रण के लिए अगर एक परिवार में केवल एक ही विक्ति काम करने योग के है किन्तु उस परिवार पर नहीं बड़ लोग बुड़े बच्चे जो की खेत में काम नहीं कर सकते हैं तो उस परिवार को पांच विक्तियों का पीट भरने लाइक अनाज मिलता है इसी तरह एक दूसर परिवार है जिसमें चार ही सदसे हैं और चारों लोग काम करते हैं तो उस परिवार को चार लोगों के उधर पूरती के लिए अनाज मिलता है यहां पर ऐसा नहीं है कि जो विक्ति जितना काम करता है उसके नुपात में उसको एसा मिलना है अशा नहीं होता है उसको जो खाद्यान है अनाज है उसका विद्रण आवस्त्ता कि अचैनुसार सुनिस्चित किया जाता है फिलिपिन्स की इफूगा वो एक जंजाती है उसमें परिवारिक आदार पर खेती होती है और जो अनाज उत्वादन होता है खाद्यान उत्वादन होता है वो परिवार के पूरती के बाद अगर बच जाता है तो दूसरी परिवारों को वह उकलब्द करवा दिया जाता है औ आगे जब भी फसले अनाज उत्वादन होता है तो उसे वापस लोटा देते हैं लेकिन इसके लिए उनको अत्रिक्त अनाज भी देना पड़ता है तो कई बार वितरन ऐसा मान होने के कारण इसमें सोशन जैसी इस्ततियां भी पनेखने लगती है किन्तों एक बहुत ही मिश्चित किया जाता है और एक परिवार की जरूरतें पूरी होने के अपरंत जो अत्रिक्त खाद्यान है वो दूसरे परिवार को अपलब्द करवा दी जाती है उसको उदार्था पर रूप दी जाती है अत्रिति सतकार के रूप में उनको दी जाती है तो प्रतिक परिव ये वित्रन का कार्य करते हैं, इस तरह समाज में आर्थिक समानता है बहे बनी रहती है, और अनाजका और खाद्यान का उत्वादम का नियाइपूंद वित्रन सुनिश्चित करने की कार्य प्रणाली आदिम समाज ने वेकसित कर रहे हैं। इसमें एक जैसा प्रतिमान्त हो देखने को नहीं मिलता है लेकिन प्राए आदिम समाज में वित्रण की जो कारे प्रणाली है जो आदिम अर्थी व्यवस्ता का कारे प्रणाली का एक मैत्मुन रठक है उसमें जो अनाज है खाद्यान है उत्पादन है उसका समतापून और न जीवन का अस्तित्य बनाए रखने में किसी तरह की कठने यह नहीं हो तो पारिवारी को श्रामोदाइक भावना घहरी होती है सुद्रद होती है और इसके माध्य में से वो अपना जीवनी आपन करते हैं आर्थ किरियाओं को संपन करते हैं यह है आदिम आर्थी विवस्ता की प्रियाओं को वित्रण घटक है अब हम आते हैं उफबोग की यह और उफबोग का थात्वरी है है जो उत्पादन हुआ है खाद्यान है अनाज है जीवनी आपन की दूसरी जरुरज है है उनकी उपयोगीता को काम में लेना उनकी उपयोगीता समिष्चित करना और आदम स समाज हम देते हैं कि बहुत बड़े पेमाने पर अत्रिक्त उत्पादन नहीं होता है परिवार की जरूरतों के लिए ही उत्पादन होता है और जो उब्वो होता है वो सामाजिक इस्तती के अकोर्डिंग होता है कि एक व्यक्ति किस सीमा तक और कितना उब्वो करता है यह उस सब्सक्राइब करने का हक होता है इस तरह आदिम समाज में जो अपोग होता है बहें सरपरतम तो मानुकी मोलबूच जरूरत की पूरती सनिश्चित करता है, उसका सारे रिख अस्तित बनाई रखता है, उसके मनवविगे नहीं काविश सकताओं की संतुष्टी करता है, उसके उपरांत अत्रिक वो का जो अधिकार है, वो आदिम समाज में मुख्या और अन्य प्रतिस कुछी लोगों को होता है, कभी-क अधिम समाज में द्रिश्टी आकरसक उपोग, जो जानमाने समासास्त्र थरस्टिन वैबलीन ने दिये, द्रिश्टी आकरसक उपोग कंस्पी कि इस कंजम्शन के उधारन भी देखने को मिलता है, जनके आदिम समाज में वेखते की समाजिक प्रतिष्टा और मान सम्मानते होता है, इस इस्तति में आदिम समाज के जो सदसे होते हैं, वो समुईक भोज का यजन करते हैं, उसमें खाद द्यान है, अबबो की जो वस्तने हैं, उनके बरबादी होती है और व्यापक इस्तर पर उनका इस्तिमाल होता है, इसके मादिम से वो अपनी समाजिक प्रतिष् किन्तु आधिम समाज में सामानित है उत्पादन की जो मात्रा ही वो चूकि सीमित होती है वो अपनी जीवनी ये आपन की आवसक्ताओं की पूर्थीत की उत्पादन करते हैं इसलिए अत्रिक्त खादिान है अनाज है उकष अफबो से वया नहीं होती है इसलिए वीयापपक इस तरफर बड़े पमाने पर दृष्टि आकशक उबोग का उधारन नहीं मिल पाता है, इसका आउसर नहीं मिल पाता है, इस करण उबोग की जो मातरा होती है, वो प्राई लगबग एकजिसी होती है, और आदिम समाज में हम यह देखते हैं कि आदिम समाज में चुकि जरूरतों की पूर्टि के लिए जीवन निर्वाह के लिए लाबार्जन के लिए और परतिस परता के लिए समाजिक परतिष्ट आओ पर उठाने के लिए नहीं होता है, इसकारण उनका जो जीवन इसस्तर होता है, लिबिग स्टेंडर्ड वो बहुत नीचा होता है, काफी कठनाई पोनों शरंगस्त में उनका जीमियापन होता है और जो उबो की प्रकर्ति होती है आदिम समाज में वो केवल मुलवूच जरुरोतों की पूर्चतिकी होती है और कुछ-कुछ उधारन है वो द्रश्टी आकाशक उबो के मिलते हैं जहां पर आदिम समाज के सक्सम जो मुखिया है या अन्य प्रतिष्टित व्यक्तिव अपनी समाजिक प्रतिष्टा को उपर उठने के लिए कभी-कभी सामोइत बोज के मादिम से बड़े उप्भोक और खाद्यान और उपादिन वस्तिव की बरबादिके इसे उधारन प्रस्तोत करते हैं लिकिन इसे उधार की साहरवो चर्चा है जो मैंने आपके साथ सेयर की है और मैं समझता हूँ कि आपने इसको बेहतर देंच से समझा है इसे आपके यह जो अधारन है इसे पेस्ट हुई है फिर भी समझने में परेशा नहीं हो तो आप हमारे साथ सेयर कर सकते हैं कोई जिग्यास है कोई प्रेस सेयर कर सकते हैं उसका भी स्वागत है इसके अगली वीडियो में डियर स्टुडेंट्स हम आदिम समाज की विनी में परता है एक्सचेंज है उपार परता है होस्पिटिलिटी अतिति सतकार परता है इन चीजों का अध्यन करेंगे उसमें सेसरोप से हैं पॉटलेज है पु क्यास किया जाएगा चूंकि वस्तों का अधान फर्दान होता है वो उपहार व्यापार और वीनी में इन तीन माध्यम से होता है तो इनको हम संक्सित में अगली वीडियो में आपके साथ सेयर करेंगे धन्यवाद